हेलो गाइज, मैं आपको दो ऐसे ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिससे हम इंग्लिश एल्फाबेट के किसी भी लेटर का पोजिशन कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे C का क्या पोजिशन है, F का क्या पोजिशन है, I का क्या पोजिशन है, या R का क्या पोजिशन है, X का क्या पो इसको हम 3 के table से denote करेंगे 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, 3 5 जा 15, 3 6 जा 18, 3 7 जा 21, 3 8 जा 24 मतलब C जो है वो 3rd position पे है, F 6 position पे है and so on इसी तरह दूसरा जो है वो है जोती इसे हम किसी लड़की के नाम के तरह याद कर सकते हैं किसी girl का नाम जोती होता है इसमें E silent रहेगा, इसको हम 5 के table से denote करेंगे जैसे 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15, 5 4 जा 20, 5 5 जा 25 E 5th position पे, J 10th position पे, O 15th position पे अब इसी से related हम एक question solve करना वाले हैं उससे पूरी तरह से हमें समझ में आ जाएगा हमें दे रखाया कि apple जो word है उसके letters 50 numbers से related है उसी तरह orange किस number से related होगा हमें वो निकालना है तो हमें पता है A की position क्या होती है, 1 P की position निकालनी है हमें पता है O की position क्या है, 15 O की position है हमारे पास, 15 अगर O की position 15 है, तो P इसके अगला होता है तो P की position हो जाएगी 16 तो P की position 16 और फिर से P आ रहा है, तो P की position फिर से 16 L की position 12 और E की position है हमारे पास, 5 जब हम इन सब को add करेंगे, तो हमारे पास total समा जाएगा 50 इसी तरीके से हमें orange निकालना है, हमें पता है O की position 15 है R की position 18 है A की position 1 है N की position निकालनी है, इतको L की position है ने 12 L अगर 12 है, तो M उसके अगला, फिर N उसके अगला 12, 13, 14, तो N की position क्या हो जाएगी, 14 G की position, G F की अगला है, F की position है 6 तो G की position हो जाएगी, 7 E की position, 5 जब हम इन सब को add करेंगे, तो हमारे पास net answer हैगा 60 15, 18, प्लस 1, प्लस 14, प्लस 7, प्लस 5, टोटल answer हैगा 60 तो हमारे जो correct answer होगा, वोगा C, 60 ऐसे और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें, thanks for watching